हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर ए के आज़ाद और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल Medical Dost। तो चलिए दोस्तों, आज के वीडियो में आगे बढ़ते हैं और वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और इसी तरह की और भी वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। चलिए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में हम बताएंगे छोटे बच्चों के लिए एक बहुत ही बेहतरीन खांसी के सिरप के बारे में। अगर दोस्तों आप बदलते मौसम में बच्चों को अगर खांसी आ रही है और बहुत से आपने कफ सिरप पिला दिया है और बच्चे का खांसी ठीक नहीं हो रहा है, बच्चा एक एक दो दो मिनट तक लगातार खांसते रह जा रहा है, खांसते खांसते उल्टी कर दे रहा है और जैसे ही रात होती है वैसे खांसी और बढ़ जाती है, दिन में थोड़ा कम रहता है लेकिन रात में ज़्यादा खांसी होने लगती है, सूखी खांसी की शिकायत है, साथ में गले में कंजेक्शन या फिर नाक जाम होना, नाक से पानी बहना, इन तरह की अगर समस्या है तो आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें, क्योंकि इस वीडियो में जो मैं कफ सिरप बताऊंगा इन तरह की समस्याओं को चुटकियों में ठीक कर देता है। जी दोस्तों, आपने सही सुना। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा देरी ना करते हुए उस प्रोडक्ट के तरफ बढ़ते हैं। दोस्तों वो प्रोडक्ट है Zerotuss, जो कि कुछ इस तरह के बॉटल पैक में आपको मिल जाता है। फ़िलहाल मेरे पास तीस एम एल का बॉटल है, जबकि मार्केट में आपको ये सौ एम एल के पैक में भी मिल जाता है और साठ एम एल के पैक में भी आता है। और इसे बनाती है अरिस्टो कंपनी, जो कि काफ़ी बड़ी और अच्छी कंपनी है। और इसके कंपोजिशन की बात करें तो इसमें आपको दो साल्ट देखने को मिलता है। पहला साल्ट है लिवोक्लोपेरेस्टिन और फेंडिजुएट, इसमें साल्ट डाला गया है और जो कि पैंतीस दशमलव चार देखने को मिल जाता है और इक्विवेलेंट बीस एम जी देखने को मिल जाता है। काफ़ी अच्छा है। अगर बच्चों को बहुत से कफ, कफ सिरप आप पिलाकर थक चुके हैं और कई बार बच्चे को इंजेक्शन भी बहुत लगवा दिए हैं लेकिन उसकी खांसी ठीक नहीं हो रही है, बच्चा जो है बहुत खांस रहा है, तो उन कंडीशन में Zerotuss सिरप का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या तो अपने नज़दीकी डॉक्टर से भी सलाह ले सकते हैं। एडल्ट भी लोग इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों अभी मौसम चेंज हो रहा है और सभी के घरों में सर्दी, जुकाम, नज़ला और खांसी की समस्या से लोग काफ़ी ज़्यादा पीड़ित हैं, तो उनमें ये काफ़ी बेस्ट सिरप है। दोस्तों बात कर लेते हैं इसके डोज के बारे में। तो बच्चों में इसे जो है ढाई से पाँच एम एल दिन में दो से तीन बार दिया जाता है। एडल्ट डोज की बात करें तो टेन एम एल दिन में तीन बार दिया जाता है बड़े लोगों में। और टेस्ट की बात करें तो काफ़ी अच्छा टेस्ट है, बच्चे बड़े सभी इसे ईजिली पी लेते हैं। और ये फार्मूले का जो सिरप दोस्तों मैं बता दूं, बहुत ही कम डॉक्टर इस फार्मूले को प्रिस्क्राइब करते हैं।
और इसे कब दिया जाता है? जो दोस्तों, जब सारे खांसी के सिरप फेल हो जाते हैं तो उन्हीं कंडीशन में डॉक्टर लोग इसे प्रिस्क्राइब करते हैं और मात्र एक दो खुराक में ही भयंकर से भयंकर खांसी की समस्या को ये जड़ से ख़त्म कर देता है। और साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। दोस्तों, बहुत से कफ सिरप पिलाने के बाद बच्चे हों या बड़े, उन्हें सुस्ती लगती है, नींद लगती है, चक्कर आता है, लेकिन इस सिरप के देने के बाद आपको इस तरह की कोई समस्या देखने को नहीं मिलेगी और सेफ़ है, कोई भी इसे पी सकता है। तो ये था दोस्तों Zerotuss Oral Suspension के बारे में सब कुछ। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें।